हाय दोस्तों, आ गया हूँ एक और वीडियो लेकर। सो, आज ही मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, एक व्यूअर्स हैं, उनका फ़ोन आया मेरे पास और उन्होंने मुझसे कुछ एक चीज़ें पूछी जिसका आ, आंसर मैंने सोचा मैं सबको दूँ एक साथ। उनको मैंने यही बोला कि मैं एक वीडियो बनाऊंगा इसके रिगार्डिंग। सो, <laughs> उनकी मेन जो इशू है वो ये है कि वो एक डीवीआर यूज़ कर रहे हैं, hikvision का लेटेस्ट डीवीआर है, वो उसे यूज़ कर रहे हैं और उनके माइंड में ये है, एक्चुअली उनका जो यूज़र नेम और पासवर्ड है जो कि Hikconnect का होता है, जिससे कि हम कैमरा मोबाइल फ़ोन पे एक्सेस करते हैं, वो यूज़र नेम और पासवर्ड किसी और के पास भी है। आ, उनको लगता है ऐसा कि जो CCTV इंस्टॉल करने आया है वो पासवर्ड उनके पास भी है और शायद उनको लग रहा है उनके रिलेशन में कोई है जिनके पास वो पासवर्ड है, जिन्होंने CCTV वाले बंदे से पासवर्ड ले लिया हो। सो, <laughs> वो चाहते हैं कि क्या ऐसा कोई ऑप्शन है जिससे कि हम जान सकें कि हमारा डीवीआर कौन कौन यूज़ कर रहा है। सो गाइज, आज इन्हीं सवालों का जवाब लेकर मैं आया हूँ। अगर आपको इन सारे सवाल का जवाब जानना है, अगर आपको जानना है कि आप कैसे आ, क्या ऑप्शन ऐसा आता है कि नहीं आता कि हम अपने डीवीआर को चेक कर सकें कि हमारा डीवीआर कौन कौन वॉच कर रहा है, या फिर आप जानना चाहते हैं कि कैसे हम आ, किसी और की एक्सेस जो हमारा डीवीआर एक्सेस कर रहा है उसको स्टॉप कर सकते हैं, क्या इसका सोल्यूशन है, तो ये वीडियो को पूरे अच्छे से देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेस the subscribe icon और साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकन नई और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you.
Guys, आज की वीडियो में हम दो बातें करने वाले हैं। पहली बात यह है कि क्या हम ऐसा जान सकते हैं कि हमारा डीवीआर कौन-कौन एक्सेस कर रहा है, किस-किस मोबाइल फ़ोन पे हमारा डीवीआर चल रहा है। सो गाइस, जितनी नॉलेज मुझे है, जितना मैं अभी CCTV इंस्टॉल कर रहा हूँ, तो मेरे हिसाब से ऐसा चेक कर पाना hikvision dvr में पॉसिबल नहीं है कि हमारा डीवीआर कितने फ़ोनों पे चल रहा है और कौन-कौन सा, आ, मतलब कौन-कौन यूज़र हैं जो कि हमारा नंबर यूज़ करके अपने डीवीआर को एक्सेस कर रहे हैं। सो, मेरे हिसाब से हम ये चीज़ चेक नहीं कर सकते कि हम आ, हमारा डीवीआर कौन-कौन यूज़ कर रहा है। तो दोस्तों, इसी आ, सवाल का एक आंसर देने के लिए मैं आया हूँ। मतलब इसका एक सोल्यूशन है कि अगर कोई हमारा डीवीआर वॉच कर रहा है तो उस वो जो वॉच कर लिया वो तो पास है, उसको रोकना हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन फ्यूचर में वॉच ना कर पाए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो इस वीडियो में आपको इसका सोल्यूशन देने वाला हूँ मैं। इसमें आपको कुछ एक सेटिंग्स फ़ोन पे करनी पड़ेगी, अपनी अपना अकाउंट रिमूव करना पड़ेगा। अकाउंट का मतलब कि अकाउंट तो नहीं, अपनी डिवाइस रिमूव करनी पड़ेगी, अपना कुछ एक कोड चेंज करना पड़ेगा, कहाँ पे क्या करना है। मैं आपको लेके चलूँगा डीवीआर की स्क्रीन पे, लेके चलूँगा फ़ोन की स्क्रीन पे, और वन बाय वन दोनों में क्या क्या चेंजिंग करनी है, जिसके बाद आपका डीवीआर जितने भी फ़ोन पे चल रहा होगा वो चलना बंद हो जाएगा। तो चलते हैं टीवी की स्क्रीन पे पहले, जिसमें मेरा डीवीआर लाइव चल रहा है। Then चलेंगे मोबाइल की स्क्रीन पे, जहाँ पे आपको सेटिंग चेंज करनी पड़ेगी। तो चलते हैं टीवी की स्क्रीन पे। तो दोस्तों आगे हैं डीवीआर पे। डीवीआर पे आपको अपना मेन मेन्यू खोलना है। गाइज, यहाँ पे आपने डालना है डीवीआर का पासवर्ड। तो मैं अपने डीवीआर का जो पासवर्ड है वो डाल देता हूँ।
I think ये होगा या फिर होगा पासवर्ड मेरा admin at the rate one two three. ये पुराना डीवीआर है, हो सकता है आपके जो इंटरफेस है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो। मैं आपको उसके लिए भी गाइड कर दूंगा अभी कि वहाँ पे आपका इंटरफेस में क्या होगा। सो, इसमें थोड़ा सा आपका मेन्यू का जो सिस्टम है वो चेंज होगा। जैसा आप देख रहे हैं इसमें ये ऑप्शन है, आप पे भी सेम ऑप्शन होंगे। आप में भी यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन लिखा होगा, तो आपने कॉन्फ़िगरेशन में क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपके लेफ्ट हैंड पे यहाँ पे आपको नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, नेटवर्क में जाना है। गाइस यहाँ का इंटरफेस आपका चेंज होगा। यहाँ पे आपका जो आईपी एड्रेस है वो शो हो रहा होगा इस टाइप से, और यहीं पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्लेटफॉर्म एक्सेस का। सो, आपने प्लेटफॉर्म एक्सेस पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मेरे यहाँ पे आ, ये पुराना डीवीआर है, एक्स्ट्रा नेट एक्सेस करके इसमें ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरा डीवीआर अभी ऑनलाइन आ रहा है और यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड आ रहा है। सो, आपके डीवीआर में भी वेरिफिकेशन कोड मांग रहा होगा यहाँ पे, तो जो भी कोड मांग रहा होगा आप उस कोड को यहाँ से चेंज कर दीजिए। जैसे मैं कोड कर देता हूँ one two three four Gulshan. So ये कोड मैंने किया है, सॉरी ये इसमें सिक्स डिजिट का ही कोड होता है, आपके डीवीआर का लेटेस्ट होगा तो उसमें आप अपने हिसाब से कोड कर सकते हैं। तो जो मैंने कोड रखा है वो है one two three four G U capital में। अगर स्मॉल में चाहूँ तो मैं यहाँ पे स्मॉल भी कर सकता हूँ, नहीं इसमें ऑप्शन स्मॉल का नहीं है, इसमें सिंपल सा है। तो मैं इसे काट के अपना कोड कर देता हूँ zero six two five eight five. So ये कोड मुझे याद रहेगा, मेरे मोबाइल नंबर का एन के सिक्स डिजिट है ये, और इसको कर देता हूँ apply. Verification code must be in six capital letter. So guys इस वाले डीवीआर में कह रहा है कि सिर्फ कैपिटल लेटर का ही चलता है, तो मैं कर देता हूँ A A A A A A, six time A कर दिया मैंने और इसको अप्लाई कर देता हूँ। सो, मेरे फ़ोन पे अभी तक ये डीवीआर ऑनलाइन था, अब क्या रहेगा, क्या फ़ोन पे सेटिंग करनी पड़ेगी, अब चलते हैं मोबाइल फ़ोन पे। गाइस आगे हैं मोबाइल फ़ोन पे, तो सबसे पहले ओपन करते हैं Hikconnect की एप्लीकेशन। दोस्तों एक चीज़ और, अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे Hikconnect की ऐप इंस्टॉल नहीं हो पा रही या आपको कोई दिक्कत आ रही है Hikconnect की ऐप इंस्टॉल करने पे, तो डिस्क्रिप्शन पे मैं एक लिंक दे रहा हूँ जहाँ पे जाके आप कैसे कैसे Hikconnect की ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी दी हुई है। सो आप उस लिंक पे क्लिक करके अपनी Hikconnect की ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। सो मैंने अपने फ़ोन पे Hikconnect इंस्टॉल करा हुआ है। अब देखते हैं, जैसे कि मेरे फ़ोन पे मेरा डीवीआर वर्किंग था, एक बार ओपन करते हैं। सो आपके सामने है कि मेरे फ़ोन पे लॉक बन के आ गया है, क्योंकि अब मैंने वेरिफिकेशन कोड चेंज कर दिया है। सो जब तक मैं इस लॉक पे क्लिक करके नया वाला वेरिफिकेशन कोड नहीं डालता, तब तक मेरे फ़ोन पे कैमरे प्ले नहीं होंगे। सो, एक ऑप्शन तो ये हो गया कि वेरिफिकेशन कोड चेंज करने के बाद हमारा जो डीवीआर है वो फ़ोन पे चलना बंद हो जाता है। सो, इसके अलावा आप थोड़ी और सिक्योरिटी के लिए क्या कर सकते हैं, मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इस वाली डिवाइस को बंद कर दें, मतलब बंद का मतलब कि डिलीट कर दें अपने अकाउंट से। डिलीट करने के लिए क्या करना पड़ेगा मैं आपको बता देता हूँ। <coughs> सबसे पहले आपको आना है Hikconnect पे, आपको डिवाइस यहाँ पे शो होगी, उस डिवाइस पे आपने थोड़ा सा इसको लेफ्ट की ओर प्रेस करना है। यहाँ पे आपको सेटिंग दिख रही है, आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है और नीचे करके आपको डिवाइस को डिलीट करना है। डिवाइस डिलीट करके आपको अगेन डिवाइस को ऐड करना है। ऐड कैसे करते हैं उसकी वीडियो पड़ी हुई है, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। तो ये सेटिंग भी आप कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी और सिक्योरिटी चाहिए तो। तीसरा ऑप्शन आपको क्या करना चाहिए, आपको अपनी डिवाइस का, मैं इसको डिलीट नहीं कर रहा क्योंकि दोबारा से ऐड करना पड़ेगा और लॉन्ग प्रोसेस हो जाएगा और वीडियो काफ़ी लंबी बन जाएगी। तो मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं, उनको नॉर्मली पता है कि Hikconnect की ऐप, ऐप के अंदर आप कैसे डिवाइस को ऐड कर सकती हैं। बट अगर आप नए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे रहा हूँ मैं कि कैसे आप Hikconnect की ऐप पे CCTV वॉच कर सकते हैं, उसको ऐड कर सकते हैं। तो आपको नीचे मोर का ऑप्शन दिख रहा है, आपको जाना है मोर में। मोर पे आने के बाद reset device password. So guys, आपको डिवाइस का पासवर्ड चेंज नहीं करना, आपको ऊपर जो आपका यूज़र आईडी और फ़ोन नंबर दिख रहा है, इसके यहाँ पे एरो दिख रहा है, आपने एरो पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे दिख रहा है आपका फ़ोन नंबर और नीचे आपको दिखेगा चेंज पासवर्ड, तो आपने सिंपली चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है। So input the old password, तो मेरा जो पहले ओल्ड पासवर्ड था वो था admin at the rate one two three. So ये हो गया ओल्ड पासवर्ड। नया पासवर्ड मैं रख रहा हूँ one two three at the rate admin, next one two three at the rate admin. So <laughs> इससे क्या होगा कि मेरे जो ऐप का पासवर्ड है, मतलब जैसे Hikconnect पे ये आ, जो पासवर्ड है ये Hikconnect का पासवर्ड है, ना कि आपके डीवीआर का पासवर्ड। तो आपको इसमें फ़र्क पता होना चाहिए कि आपका डीवीआर का पासवर्ड अलग होता है और आप जो Hikconnect का अकाउंट बनाते हैं उसका पासवर्ड अलग होता है। तो ये सारा सिस्टम चेंज हो गया। अब आप देखते हैं तो एक बारी मैं बंद करके ऑन करता हूँ और दिखाता हूँ आपको Hikconnect चला के कि मेरा जो डीवीआर है वो इस पर रन हो रहा है, क्योंकि मैंने वेरीफाइंग कोड डाल दिया है। सो पासवर्ड मैंने ही चेंज किया है इसलिए मेरे से नहीं मांगा, बट जिस जिस फ़ोन पे चल रहा होगा उन उन फ़ोन से वो कोड मांग लेगा, और कोड ना मांगे तो वेरीफाइंग कोड तो मांगेगा मांगेगा, उसके बिना डीवीआर लॉगिन नहीं होगा। सो गाइज <laughs> ये छोटी सी एक वीडियो थी जो मेरे व्यूवर्स हैं जिन्होंने मुझे कॉल किया उनके लिए, बट मैं चाहता था कि मैं सबके साथ ये चीज़ वीडियो शेयर करूं। सो गाइज, वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक पे क्लिक कर दें। अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, अगर आप ये फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या फिर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब का आइकन है, वहाँ पे क्लिक करके बेल आइकन है उसको क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि फ्यूचर में जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगी कि गुलशन ने वीडियो अपलोड की है। ये एब्सोल्युटली फ्री है।
और मन में कोई भी डाउट हो, मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में राइट कर दीजिए, मैं उसका आंसर देने की कोशिश जरूर करूंगा। अगर उसके रिगार्डिंग वीडियो अवेलेबल नहीं होगी तो वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को इतना एंड तक देखने के लिए। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.